हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा को ध्यान में रखते हुए घटना चक्र की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग भारतीय राज्य व्यवस्था एवं शासन से क्वेश्चन देखेंगे ताकि हम लोग का रिवीजन अच्छे से हो सके। तो चलिए हम लोग देखते हैं पॉलिटी के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है उद्देशिका, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन आते हैं, ध्यान रखेंगे। इसके हम लोग पहले फैक्ट को देखते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था। 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस के उद्देश्य को प्रस्ताव को प्रस्ताव को संविधान सभा द्वारा अंगीकार किया गया। उद्देश्य प्रस्ताव को ही परिवर्तित करके संविधान की प्रस्तावना उद्देशिका बनाई गई। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा उद्देशिका में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़ा गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बार बार आता है, यहाँ से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट फैक्ट देखते हैं। भारतीय संविधान की उद्देशिका ने भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में घोषित किया है। संविधान की उद्देशिका अपने नागरिकों को तीन प्रकार के न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक सुनिश्चित कराती है। उद्देशिका संविधान के विधिक निर्वचन में सहायक है। सर अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर के अनुसार उद्देशिका हमारे स्वप्नों और विचारों को प्रतिनिधित्व करती है। के एम मुंशी के अनुसार उद्देशिका हमारे प्रभुत्व संपन्न और लोकतांत्रिक गणराज्य की जन्म कुंडली है। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखते हैं, बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की उद्देशिका संविधान का भाग है। प्रस्तावना उद्देशिका का संविधान का भाग केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर वाद में स्वीकार किया गया है। इससे पूर्व बेरुबारी वाद 1960 में उद्देशिका को संविधान का अंग नहीं माना गया था, ध्यान रखेंगे। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य के संस्करण में उद्देशिका को संविधान की मूल आत्मा कहा गया है। उद्देशिका की प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। प्रस्तावना में विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता की बात को बात की गई है। इसमें प्रतिष्ठा और अवसर की समानता उल्लेखित है। प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा जाता है। बी आर अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा और हृदय माना है। के एम मुंशी ने इसे इतिहास राजनीतिक जन्मपत्री कहा है। सुभाष कश्यप ने कहा है कि संविधान शरीर है तो प्रस्तावना उसकी आत्मा, प्रस्तावना आधारशिला है तो संविधान उस उस पर खड़ी अटा अटालिका है। बी आर अंबेडकर ने संविधान को एक पवित्र दस्तावेज कहा है। ये सब कौन कथन क्या कहा है सो ध्यान रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन बनता है।
अब हम लोग प्रश्न से माध्यम से देखते हैं ताकि हम लोग का कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित अवतरण में हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक लोक लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्राप्त कराने के लिए उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज डैश डैश को एतत् द्वारा संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं। ये होगा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसकी व्याख्या देखिए, यह भारतीय संविधान की उद्देशिका है जिसमें भारतीय राज्य व्यवस्था के स्वरूप, उद्देश्य एवं आदर्श का उल्लेख किया जाता है। इस उल्लेख किया गया है। इसमें उस तिथि का उल्लेख भी किया गया है जिस दिन भारतीय संविधान को स्वीकार किया गया। प्रश्न में एक्स की जगह तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास अंकित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय गणतंत्र की 26 एक उन्नीस सौ पचास को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति थी जब संविधान लागू किया गया था। तो इसकी आंसर हो जाएगी संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य। इसकी व्याख्या हम लोग देखिए, छब्बीस एक उन्नीस सौ पचास को भारतीय गणतंत्र की संवैधानिक वस्तु स्थिति भारतीय संविधान की तत्कालिक उद्देशिका के अनुसार संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य थी। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द में बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर की धारा दो जोड़े गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसका प्रतिबिंब है? तो यह उद्देशिका की है। इसकी व्याख्या हम लोग देखिए तो भारत के संविधान निर्माताओं का मत उद्देशिका में प्रतिबिंबित होता है। यह संविधान निर्माताओं का मनोस्थिति को समझने की एक कुंजी है। यह संविधान निर्माताओं के सिद्धांत को प्रदर्शित करता है। संविधान की प्रस्तावना ने देश को नियति आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा के समक्ष जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव को बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित किया गया। इसे ही परिवर्तित करके संविधान की प्रस्तावना के रूप में स्वीकार कर लिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किन किन नाम से किया गया है? तो भारत और इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार का न्याय, स्वतंत्रता, समानता एवं भ्रातृत्व की उसी उसी क्रम के उल्लेख किया गया है? तो ये हो जाएगा भारत के संविधान की प्रस्तावना तीन प्रकार का न्याय, पाँच प्रकार की स्वतंत्रता, दो प्रकार की समानता और एक प्रकार का भ्रातृत्व का उल्लेख किया गया है, अर्थात तीन पाँच दो एक इसका आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? तो इसमें इसका व्याख्या हम लोग देखते हैं। प्रश्न में दिए गए शब्द भारतीय संविधान के प्रस्तावना में वर्णित किए गए हैं। ये भारतीय राज्य व्यवस्था के स्वरूप का वर्णन करते हैं। इनमें से समाजवादी पंथ निरपेक्ष शब्द मूल संविधान में नहीं थे, इन्हें बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़े गया है। जोड़े जाने के पश्चात संविधान में इन शब्दों का निर्धारित क्रम है सार्वभौम, सत्ता संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य, गणतंत्र। नोट, ध्यान रखने की तथ्य है कि संविधान का उल्लेखित शब्द है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य। जनवादी शब्द भारतीय संविधान की उद्देशिका में नहीं उल्लेखित है, यह शब्द चीन के संविधान में उल्लेखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो एक सार्वभौम समाजवादी धर्मनिरपेक्ष पर प्रजातांत्रिक गणतंत्र। इसकी व्याख्या हम लोग देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को एक सार्वभौम समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में घोषित किया गया है। उल्लेखनीय है कि भारत संविधान में पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक शब्द का उल्लेख किया गया है, न कि धर्मनिरपेक्ष और प्रजातांत्रिक का। नेक्स्ट है, निम्न शब्दों पर विचार कीजिए। तो पहला है समाजवादी, प्रजातांत्रिक, सार्वभौमिक, धर्मनिरपेक्ष। तो इसके आंसर होगा सार्वभौमिक, फिर समाजवादी, तब धर्मनिरपेक्ष, तब प्रजातांत्रिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए हैं? ये हो जाएगा समाजवाद और पंथ निरपेक्षता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के तहत जोड़ा गया है? तो इसका आंसर होगा बयालीसवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया है? तो समाजवाद और पंथ निरपेक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द जोड़े गए हैं तो बयालीसवें संविधान संशोधन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? तो संविधान की प्रस्तावना। इसे बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द उन्नीस सौ छिहत्तर में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? तो अखंडता नहीं था। इसकी व्याख्या देखिए, भारतीय संविधान प्रस्तावना में समाजवादी पंथ निरपेक्ष अखंडता शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़े गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि इनमें से कौन सा सही है। तो इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं, यानी कि बी ऑप्शन होगा पहला, दूसरा और चौथा। इसकी व्याख्या देखिए, पंडित नेहरू द्वारा तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को प्रस्तुत तथा संविधान द्वारा बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकृत ऑब्जेक्टिव उद्देश्य प्रस्ताव को अंतोगत्वा भारतीय संविधान की उद्देशिका बना था। प्रस्तावना का विधिक स्वरूप यह है कि इसे लागू नहीं किया जा सकता। इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। यद्यपि संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकती, तथापि केशवानंद भारती मामले में सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार संविधान की उद्देशिका का उपयोग संविधान के अस्पष्ट क्षेत्रों की व्याख्या करने में किया जा सकता है। उद्देशिका में संशोधन संभव है तथा बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा इनमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े गए थे। उद्देशिका संविधान के अस्पष्ट प्रावधानों को रद्द नहीं कर सकती। इनका उपयोग भ्रम को दूर करने के लिए किया जाता है। उद्देशिका का उपयोग इन निर्देशक निष्कर्ष के समर्थन में किया जाता है। संविधान के मूल ढांचे में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है? तो यह लागू नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है, समाजवादी शब्द उद्देशिका में जोड़ा गया तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय संविधान प्रस्ताव, संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किन संविधान द्वारा लाया गया था? तो बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द सम्मिलित नहीं थे तो ये समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता नहीं था। नेक्स्ट है, समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित किए गए थे तो बयालीसवें संविधान द्वारा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था तो बयालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है। तो इसका हम लोग देखिए ऑप्शन, सामाजिक आर्थिक न्याय, दूसरा विचार तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, तीसरा अवसर की समानता, चौथा व्यक्ति की प्रतिष्ठा। तो इसका आंसर सभी होगा। हम लोग इसकी व्याख्या देखें। भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य सभी नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता और व्यक्ति की गरिमा सुनिश्चित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से कथन ए और दूसरे कारण को कहा गया है। कथन है, भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य है। कारण है इसमें बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया है। नीचे दिए गए कूट का उत्तर चयन कीजिए। तो इसका आंसर होगा कथन और कारण दोनों सही है। कथन कारण का सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है तो हम भारत के लोग शब्दों से। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है? तो यह संविधान की प्रस्तावना में। नेक्स्ट है, सभी व्यक्ति पूर्णतः समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत जाना जाता है तो सार्वभौमिकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है।
इसकी व्याख्या देखिए, भारत पंथ निरपेक्ष धर्म निरपेक्ष राज्य होने का सही भाव यह है कि भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, तदनुसार सभी धर्मों के राज्य द्वारा समान प्रश्रय अपेक्षित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान के उद्देशिका में नहीं है? तो ये लोक कल्याण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? तो आर्थिक स्वतंत्रता। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है? तो धार्मिक न्याय नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन सही है? तो पहला, समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान का आत्मा कहलाता है? तो उद्देशिका कहलाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आता है, इसलिए इसे ध्यान में रखेंगे। इसकी व्याख्या हम लोग देखते हैं। भारतीय संविधान की उद्देशिका को संविधान का आत्मा कहा जाता है। के एम मुंशी ने इसे राजनीतिक जन्मपत्री कहा है। सुभाष कश्यप ने संविधान शरीर है तो प्रस्तावना उसकी आत्मा, प्रस्तावना आधारशिला है तो संविधान उस पर खड़ी अटालिका। नोट, लोक सेवा आयोग ने उत्तर प्रदेश ने भी इस प्रश्न का उत्तर उद्देशिका को माना है। ज्ञातव्य है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों का अधिकार संविधान की आत्मा और हृदय कहा है। अतः अंबेडकर के संदर्भ में प्रश्न आए तो इसका उत्तर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली कहा है? तो के एम मुंशी ने। नेक्स्ट है, संविधान को एक पवित्र दस्तावेज कहा गया है तो बी आर अंबेडकर द्वारा। बी आर अंबेडकर ने भारतीय संविधान को एक पवित्र दस्तावेज कहा है। 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा ने बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में सात सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन किया है। नेक्स्ट है, किस वाद के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? तो बेरुबारी। इसकी व्याख्या देखिए, इनरी बेरुबारी यूनियन 1960 में वाद में सर्वोच्च न्यायालय के सर्वप्रथम घोषित किया गया उद्देशिका संविधान का अंग नहीं है, किंतु केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने उपयुक्त निर्णय को पलटते हुए उद्देशिका का संविधान भाग मान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय की धारणा प्रस्तुति की उद्देशिका संविधान का भाग है? तो बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। इसकी व्याख्या हम लोग देखें, बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के मामले में उच्चतम न्यायालय ने कहा उद्देशिका संविधान का अभिन्न अंग है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में बहुमत से दिए गए निर्णय में उद्देशिका को संविधान का भाग माना गया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया है? तो केशवा भारती विवाद।
इसकी व्याख्या देखें, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना उद्देशिका को भारतीय संविधान का मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया। सर्वोच्च न्यायालय के शब्दों में हमारे संविधान का प्रसाद प्रसाद उद्देशिका में वर्णित बुनियादी तत्वों पर खड़ा है। यदि इनमें से किसी भी तत्व को हटा दिया जाए तो सारा ढांचा ढह जाएगा, अर्थात संविधान वह नहीं रहेगा, रह जाएगा, अर्थात अपना व्यक्तित्व व पहचान खो देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उसकी व्याख्या की गई है मूल अधिकारों और राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों एवं मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में। इसकी व्याख्या है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करती है। संविधान का मुख्य उद्देश्य भारतीय जनता को सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय एवं विचार, मत, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता का अधिकार दिलाना है। व्यक्ति का उत्कर्ष कहाँ संपूर्ण राष्ट्र में उत्कर्ष का बाधक न बन जाए, इसलिए संविधान में बंधुत्व की भावना पर भी बल दिया गया है। इस प्रकार प्रस्तावना में जिन आदर्शों और उद्देश्यों का रूपरेखा दी गई है उनकी व्याख्या संविधान में आगे मूल अधिकारों, राज्य नीति निदेशक सिद्धांतों तथा मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के उद्देश्यों का प्रतिबिंबित करता है? तो संविधान की प्रस्तावना। नेक्स्ट है, भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय व्यवस्था की गई है? तो तीन। इसकी व्याख्या हम लोग देखें, भारतीय संविधान की उद्देशिका में राज्य और नीति निदेशक तत्व आर्थिक न्याय की परिकल्पना एवं उद्देश्य का उपबंध करते हैं। भारत के संविधान की उद्देशिका में तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है। वे है सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय। सामाजिक न्याय से तात्पर्य प्रत्येक नागरिक के साथ जाति, रंग, धर्म, लिंग के आधार पर बिना भेदभाव किए समान व्यवहार। आर्थिक न्याय आर्थिक न्याय से तात्पर्य है आर्थिक आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं होना। राजनीतिक न्याय का अर्थ है प्रत्येक नागरिक को समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त होंगे। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक रूप आर्थिक न्याय किसमें उपबंध किया गया है? तो ये हो जाएगा उद्देशिका और राज्य के नीति निदेशक नीति के नीति निदेशक तत्व। नेक्स्ट है, संविधान में दिया गया आमुख है तो पहला न्यायालय में लागू नहीं होता, दूसरा महत्वपूर्ण है कि उसकी उपयोगिता है, तीसरा शासन करने के उद्देश्यों का उल्लेखित करता है, चौथा संविधान में कानून अर्थ निर्णय में सहायता करता है। नीचे दिए गए कूट का उत्तर चयन करना है। तो इसकी हम लोग व्याख्या देखते हैं। इसकी व्याख्या है, भारतीय संविधान के आमुख को उद्देशिका कहा गया है। प्रश्न में उद्देशिका सभी चारों कथन सत्य है, परंतु किसी भी विकल्प में सही कथन सम्मिलित नहीं है। यही ध्यातव्य है कि कोई भी विकल्प अन्य नहीं है, अर्थात किसी भी विकल्प में केवल विशेषण स्रोत पर नहीं लगा है, इसलिए हम उस विकल्प का चयन कर सकते हैं जिसमें अधिकतम कथन शामिल हो गए हो।
इस दृष्टि से विकल्प सी डी समान रूप से चयन किए जाने योग्य है। नेक्स्ट है, में से कौन सही है? तो सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है। इसकी व्याख्या है, संविधान के अनुच्छेद चौदह से अठारह के तहत प्रदत्त समता के अधिकार के विभिन्न प्रावधानों के तहत सामाजिक समानता प्रत्याभूत की गई है। प्रस्तावना में भी सामाजिक न्याय का प्राप्त कराने की बात कही गई है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। शासन प्रणाली, thank you.